हेलो और वेलकम मैं हूँ पर आख्चापेकर जो आपको बताता है बॉक्स वाफिस पर रिलीज हुई फिल्मों का हाल तो इस सिपते रिलीज हुई ये बहुत सारी फिल्में जिसमें से बाजार, काशी, गाउं, दशेरा ये सारी है लेकिन हम बात करेंगे बाजार की पहले अमूमन शेर बाजार और जिस जो इस तरह का मार्केट है ये लोगों को आकरशित बहुत करता है हमारे भारती समाज में लेकिन लोग उससे डरते हैं लेकिन वो दुनिया के प्रती जो आकरशन है वो एक अलग दुनिया है उसमें जाकने का मौका फिल्म इंडस्ट्री देती है कई सारी हमारी फिल्में देती है उसी कड़ी में ये फिल्माई है बाजार बाजार कहानी ये शकुन कोठारी की, जो एक बहुती महत्योकांशी बिजनस्मेन है, लेकिन उसको सित नशा है पैसे कमाने का, इस पैसे कमाने में वो सही रास्ता, गलत रास्ता इस पे बिल्कुल धिहान नहीं देता है, लेकिन उसका उद्देश है सिर्फ पैसे कमाना, ऐसे में उसके जिंदगी में आता है एक शेर ब्रोकर, जिसका नाम है रिजवान, रिजवान आने के बाद चकुनको-ठारीक की जिंदगी और उसके शेर बाजार के मारकेट में काफी फिर्क पड़ता है, लेकिन इन दोनों के मिलन्स आखिर शेर बाजार में होता क्या है शकुन को ठारी उसका इस्तेमाल किस तरह से करता है और आखिर इसका परिगाम क्या निकलता है इसी ताने बाने पर बुनी गई है बाजार डिरेक्टर गौरो अरोरा इस बात में उनके डेबी फिल्म है इस बात में पूरी तरह से सफल रहे कि आपको उस दुनिया में वो ले जाते हैं इस बात में एक डेबी डिरेक्टर की सफलता वाकई माइने रखती है जो स्क्रीन प्ले है निखिल एडवानी परवेशेक इन लोगों ने जिस तरह से उसका स्क्रीन प्ले गड़ा है भोव्य और चकाचान से आपको मंत्रमुग्द कर देता है और उस दुनि साइफ अलिक खान की तरफ देखकर समझा जा सकता है बाजार में वो जिस तरह से जंगल में शेर चलता है उस तरह पूरी फिल्म में सैफ अलिक खान नजर आ है एक शांदार पारफुल प्रेजेंस उनका स्क्रीन पर दिखता है चितरांगदा अपनी आखों से और सब टेक् मेहरा के साहबजादे हैं उन्होंने अपनी डिब्यू फिल्म के हिसाब से बहुत ही कॉल्फिडेंट पॉफॉर्मेंस दिया है लेकिन अभिने की बहुत बारीकिया जो होती है उससे सब टेक्स्ट की बाद उसके करेक्टराइजेशन की बाद वो अनुभवों के साथ-साथ दीरे दीरे उनको आ जाएगी यह उमीद की जा सकती है कुल मिलाकर बाजार जो है एक बहुत ग्रेट फिल्म नहीं है लेकिन एक मनुरंजक फिल्म में एक ऐसी दुनिया देखने का मौका है जो आप आपने नहीं देखी है तो मैं इस फिल्म को देता हूँ पांच में से ती काशी में मतलब पाप दोने के लिए जा सकते हो अधर्वाइस तो काशी का कोई मतलब नहीं बचता है काउँ एक छोटी सी फिल्म है जो पहुत ही खुबसूरत उसका कॉंसेप्ट है कि भारती इस जो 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 आज की चकाचॉंद और भागादोडी की दुनिया में गाउं का जो सुकून था जिस बुनियात पर गाउं रखा गया था यह जो जिस तरह का सेग्रिगेशन है हमारे समाज में वो गाउं में जिन्दगी किस तरह की थी और यह बाजारवाद आने से गाउं किस तरह से तभा हो गए बरबाद हो गए यह बहुत खुबसूरत कॉंसेप्ट क नहीं हुई हो पता नहीं, लेकिन अगर मौका मिले तो आप एक बार इसमें इसे देख सकते हैं, एक खुबसूरत छोटी सी फिल्म, खुबसूरत परफॉर्मस के लिए ये फिल्म आप एक बार देख सकते हो